छेप स्टूडेंट के सबस्वागत आपका सो इसे ऊठीब स्टूडेंट्स अज की सी वीडियो में हम बात करेंगे लंड behavior के बारे में और इनेट विडियोुएर के बारे में हमने पिछली वीडियो में बात कर लिया और लउन सब्सक्राइब करने वाले हैं सब्सक्राइब करते हैं तो अगर आपने बिएव बिएव डिस्क्रिमनेशन सारे के बारे में इसी एक वीडियो में स्टडी करने वाले हैं सब्सक्राइब करते हैं एक। आगर आपने अज्टे में बिएव यह सो एकुंछ हमिएव इसमें क्या होता है बाई बर्त है वह वह भीढ़न नहीं आता है। इसको हम हम ट्रें करके हमें शीकाना पड़ता है ठीक है जो शीक कर जीघो कर के जो एक जो बैर करेंफों करता यह बहीएवियर वह बहुत बहुत लन इने अलेमें तपर इनेट नो फेंट यह बहुतिए वह इनेट पिफेंटी वूर्णा हम गुवत दिन जबह करने की दिदे और सवल्फ तू हम ऑप से सब्सक्राइब दोर सरकी है तो यह दोनों बहुत साथ में भी आ सकते हैं तो जो कि गाना गाती है और वह गाना गाना है उसको सीखना पड़ता है उबजरू करना पड़ता है कैसे गाया जाता है दोनों डीनट करता है ऐसा भी हो सकते हैं So, first topic has sensitization and habituation So, is cameに about this Sensitization is said to occur with a repeated presentation of a particularly significant stimulus such as food or electric shock lowers the threshold for the elacitation of appropriate behavior to the point where a second stimulus not normally capable of calling forth that behavior so sensitization में क्या होता है हम जैसे कोई भी stimulus हम रिपिटेट बाद बाद में हम अगर उसको देते रहेंगे ठीक है जैसे की एक अलग एक्जामपल है वो आगे instrumental में आएगा लेकिन जैसे की डोग के आगे वो गंटी बजाने वाला आपने सुना होगा तो एक बार बजाई दो बार बजाई तीन बार बजाई तो इसे रिपिटेट स्टिमलेस जैसे की लेक्ट्रिक सोग भी हम दे सकते हैं उसके रिस्पॉंस हो बदेने तो रिपिटेट सी स्टिमलेस देने पर अगर उसका जो एनिमल का बीएवियर है वो बढ़ता है तब तो वो सेंसिटाई जैसं में आएगा ठीक है और इमक्टी इसमाई तो इसका उलता होगा ठीक है आगे हम देखे हैंगे जो भी न्यास स्टुमिलेस आएगा तो उसके ऊपर जो बोग चिली सब्सक्राइल नमान खरका तो जो बहुत typ करेगा तो नई st estiver cya द आने नाए खरका का तो सच चांच बीधिय वेभीन घ्राइब façon exploratory food seeking movement toward the open end of the tube okay तो यह सारे है वो ब्यावर शो करते हैं so if on the other hand the worm receive mild electric shock at regular interval it become progressively more likely to respond to a novel stimulus by withdrawal तो अगर उसको मिड्ड लेवल का electric shock repeatedly देंगे तो वह स्टिमलेस के अगेंस्ट और ज्यादा जल्दी है वह रिस्पॉंड है वह करता है ठीक है तो इसमें यह सेंसिटाइजेशन देखा गया है लेकिन है पूरा ही उल्टा है हम जैसे ही रिपीटेड है वह रिपीटेड जो स् ठीक है तो इसमें है वह डिकलाइन होगा रिस्पॉंड का ठीक है रिस्पॉंड का मोगा सो सेंसिटाइजेशन बाइक उन्ट्रस तो एन इंक्रीज इन इन प्रोपाबिलिटी देट बीहेवेर अप्रोप्रप्राइट तो एर रिपिटिली प्रेजेंटेड स्टिमलेश वि इन नहीं प्रेजु क्ते डांश यह दौन भी सकते हैं की एक बीकल सेंसिताइजेशन साथ यह सकते हैं इसमें दें नहीं रखा लेकिए रिपीटली प्रजेंटेशन ओफ इस्ट्यूमिलस कें स्ट्यूमिलेशन साइमन टैंसली इंगेंज टू डिफेरेंट प्रोगिरेस वन काउजिंग डिया डिकलाइन इन दो प्रोबिलीटी ओफ रिस्पॉंडिंग तुड़ीट इस् के बारे में हमने बात की है ठीक है तो विच्वेशन का जैसे की है वो एक एक जामपल है जैसे कि आपने ये डिसकवरी या एनिमल प्लानेट चैनल पे इनको है आपने देखा होगा सो ब्लेक टेलड पेराइज डॉग है ये पेरी डॉग है सो ये दुसमन को है वो देखते हैं इनको देखकर हो दूसरों को भी बताते हैं बोलकर और बिल में हो घुच जाते हैं ठीक इनके बारे में थोड़ा पड़ लेते हैं निख्यास इसींपल फर्म फर्म आफ लर्णिंग इन विच एन अनिमल बिशतॉबस रिस्पोंदिंग टु ए स्टिमलेश और क्यू अर्ष a period of repeated exposure this a form of non associative learning and meaning that the stimulus is not linked with any punishment or reward तो कोई punishment or reward नहीं मिलता है उस related नहीं है फिर भी है वो कि अबिच्वेशन में है वो ठीक है डिकलाइन होता है ओक है फोर एक्जामपल जो पेरीज डोग हमने इमेज में देखा वो टीपिकली साउंड एन अलारम कोल विन ट्रेंड ट्रेंड बाइ प्रिडेटर तो उनके सिकारी किसी एक को भी देखेंगे तो वो अलारम जैसा है व पेरीज प्रिडे़े ट्रेंड एक परिडे़ इस अलारम कोल एक हुँ प्रेड लारम कोल विन अर्वन सत्प। अगर उन्होंने सत्प भी सुने है तो बीच्वेशन अलारम देदेंगे विच इंडिकेश अवर बिचली बहु अलारम कोल लीच और पार्स कोल्टेटर एक्सप्रियंस दे साउंड विदाउट एनिटिंग बेड हैपनिंग एवेंचली दे स्टॉप गिविंग अलारम कोल ओके समझ गए तो जैसे कि पहली भार जैसे उन्होंने सुना हुमन स्टेप तो उन्होंने अलारम दिया लेकिन अब जब बाद-बाद में वह इमन स्टेप आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं रिपिटेडली है वह स्टिमलेस हो रहा है मतलब बाद-बाद में हमन स्टेप आए जा रहे हैं तो वह और वह कोई प्रिडेटर दिक नहीं रहा है कोई नुकसान उनको हो नहीं रहा है लेकिन फूट स्टेप सुनाई दे जा रहे हैं तो तो अपना रिस्पॉंट बंद कर रहे है न डिकलाइन कर रहे है तो यह बेट्वेशन में आ जाएगा ठीक है सो असोशेटिव लर्निंग नेक्स टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो इन एनिमल बिहेवियर एनी लर्निंग प्रोग्रेस इन विच ए नुव रिस्पॉंस ब बिकले ए स्वाराइन बहुत आ स्त्राइएओ शोव रॉक्रम प्रेस्टिव लर्निंग यह बिट विकलेशन ऑग्ट में घुक्रम यह बाते हैं अस्ता इस ब्रॉद्स बहुत नसातिश्ट के नेक्स आप्टॉद दियूद्स ब्रोग्र्स बाइस ब्रॉद्सिस्ट्यों अ data is limited to learning that हमें देख्रू पस раз ही तो निकल लिएरिक तो क्वे Elder Junior करें good श से पहले में इंपरिंटिंग जो ने टोप पिक आता है तो वह एंपरिंटिंग मि भिए वह देख लेतला ही तो इंपरिंटिंग क्या होती है इंप्रिंटिंग इस इंपल और हाइली स्पेसिफिक टाइप अफ लेर्निंग अकर इत पर्टिकलर एज और लाइफ स्टेज दूरिंग देवलोप्मेंटल अफ सुर्टन अनिमल और सच अज़ दक अगीज विन डगिंग हैच दे इंप्रिंट ओन द फिर्स्ट अडियल्ट स्टेडन चुंच अजाने विल्कली स्टवनमडर निकलते हैं जो उनल जोенко हुआ जिसको भी पहली बार देखते हैं तो एपनी अन्हेंकों को देखिते हैं तो अपनी मदर को सब्सक्राइब лиया साइट ओफ दा मदर एक्ट अजए क्यू तो ट्रिगर ए शूट ओफ सर्वाइवल प्रोमोर्टिंग बिहेवियर्स एंड सच इस फोलोविंग दा मदर अराउंड एंड इमिटेटिंग हर तो यह पिचर में आप देख सकते हूँ जैसे कि यह है न्यूली हैच्ड है चुजे टाइप में उनके बच्चे है इस डख के ठीक है तो इनके यह सबसे पहले जैसे अपनी मदर को देखेंगे तो उसको फोलो करने लग जाएंगे उसके पीछे पीछे चलने लग जाएंगे ठीक है तो यह हम सोच सकते हैं कि यह इनेट भी हो सकता है ठीक है तो इसको प्रूव हम कैसे करें कि यह लर्निंग में आता है so how do you know this is not an innate behavior in which the ducking is hard hard word hard weird to follow around the female duck so that that is how do we know in imprinting is learning process conditional by experience if newborn duck or geese see a human before they see their mother so they will imprint on the human and follow it around just as they would follow their real mother so if it is genetically or innate then they will follow them but if they see a human then they will follow them next topic we will discuss latent and insight learning so insight is the sudden understanding of the component of a problem and making the solution apparent that is not reinforced and not demonstrated until there is motivation to do so तो जब तक उसको वह चीज़ है वह मौटिवेशन नहीं मिलता है उस चीज़ करने में तब तक है वह behavior वह सो नहीं करता है latent learning में ओके यह reinforce नहीं होता है ठीक है कि परबलित नहीं होता है किसी से इसे परबलित नहीं होता है और जब तक इसको मोटिवेशन नहीं मिलता है लेटेंट लर्निंग में तब तक है वह बिएविर सो नहीं करता है ठीक है जैसे कि मैं आपको बता हूं जैसे कि लर्निंग इस विच न्यू बिएविर इस एक्वाइवर बट इस नॉट दिमोंसेटर अंटिल सम इंस्टेंट इस प्रवेड फॉर डिस्प्लेंग इट तो यह एक एक्जाम्पल जैसे कि ठीक है इसमें क्या होता है पहले है वह एक्सप्रिमेंट कर रहे हैं जैसे कि यह माउस है रेट है इसको है इस जो है काइंड ऑफ भूल्व लेगा हम बोल सकते हैं ठीक है तो इसके अंदर है वह रखा जाता है बहुत दिनों तक ठीक है वह आराम से गुमता है इसमें पूरे आपजर ऐ secrets अधविशोन है में ठीक ही तब हो इंस्टेंट्ल है उप्रोब्लम सोल करके इंस्टेंट्ल है वह उस जगह है वह चला जाएगा लेकिन है वह खाना रखने से पहले यह वह हो रेट वंडर्ड इस इन मेज इसको मेज बोलते हैं फोर टैन देज दस दिन तक इस मेज में इसको रखा गया एंड डिसीविंग नो रिवर्ड और पनीशमेंट तो इसको कोई भी खाना वगेरह नहीं दिया गया कोई पनीशमेंट नहीं दी थीक है एंड तो ग्यारवे दिन क्या किया फूड वाज प्लेजड एद एड अफ द द मेज तो इसके किसी एक कुन्हे में जैसे की यहां पे है वो खाना रख दिया गया इस मेज के अंदर ग्यारवे दिन में तो द रेट वर क्योग अबल तो फाइंड द फास्टेश्ट पाथ द फूड एंड सोविंग द लेटेंट लेर्निंग हैड अकड दूरिंग दियर टाइम इस्पेंड लिविंग इन द मेज तो इस जैसे की जैसे की इसकोने में रखने को मालो इसके बहुत सारे रास्ते हो माल बलाने लोगो इन द फैसे लेकिन फास्टेश्यड रास्त है जो यह तो इस रास्ते के वह थीज़र्ण आ रखेंगे घरी ठीक है घ रहाने फ़िलिवास दीक है सब जोब seldom इस दिए सब्सक्राइब और नहीं है और इस परीटे ने भीजर कोई भी रर्यूर नहीं हो ता फिस नियुड के सूर यूल जाणने की बिएवियर सो क्रता है so solution is less likely to be forgotten than if it is learned by root root repetitively drill and principle underlying solution is easily applied to other relevant problem solving situation so problem solving के बारे में so next आता है instrumental condition and classical condition classical condition instrumental condition में आते है यह classical conditioning okay and next आता है अपने पास so operant conditioning भी है वो भी आते है classical and operant conditioning instrumental conditioning में आते है so in classical conditioning a response already associated with one stimulus is associated with a second stimulus to which it had no previous connection so the most famous example of classical conditioning come from Iwan Pavlon's experiment in on a experiment किया पेलों ने पेलों ने पेलों ने so which is dog were conditioned to draw a response previously associated with food upon hearing the sound of a bell so आपने यह बहुत सारा बहुत पर्चलित यह experiment है तो इसमें क्या होता है जो एक डोग है जब भी वह खाना देखता था तब उसकी है वह शिलाइवेट वह लार है वह टपकती थी ठीक है लेकिन इस experiment में बाद में क्या किया गया जब भी उसको खाना देते थे थे तब उसको घंटी बजा कर है वह खाना देते थे ठीक है तो डोग रिशीव फूड इस रिंगिंग ऑफ दे बेल ठीक है बेल को रिंग करके है वह हर बार खाना दिया गया उसके बाद में ठीक है पेर्ड विट फूड इज एन एक्जम्पल ऑफ अ कंडिशनलिन स्टीमिलिस इन न्यू स्टीमिलिस डिलिवर्ड इन पेरल विद अन इसके साथ खाना देने के साथ साथ में इसको खाना दिया घया चंती तो अब लगतर बहुत सारे दिन क beast रिटांस वह सिर्फ मेट वह बेल बजाई ठीक है तोस पुछते के सामने डूंख के सामने ओनि बेल बजाई ठीक है घंटी बजाई तो उस्ने कुछते ने सुचां कि भाइए खाना दीया जाएगा तो ली बेल मजाती है तो इसकी है वह लाड टपक ने लगी ठीक है से llevate स्लाइवेट से रिस्पोंस से वह आया ऐखाये हो जो बेखने को मिला annat work experiment में थिक है तो instrumental conditional Vous compared response आपने है वो समझ गये यह भीर ठीक है the so apparent the 2002 कन डीशनिंग में क्या होता था जैसे कि हमने classical इस्काप रीशनिंग में देखा associated and involuntary response और вес stimulus जो हमने Classical conditioning में देखा सो यह involuntary response यूसका लार टपक निठे उसके ह disclose कोत्त के कंट्रॉल में नहीं ता लार उसकी टपकती थी जब भी भी हमने गंटी बजाई तभी उसकी लार टपकी सो लेकिन ओपेरेंट कंडिशनिंग में वोलेंटरी डिस्पोंस देखा गया है ठीक है जैसे कि चू है उसको बहुत सारा है जैसे कि जैसे कि उसको खाना अगर लेना होता है तो उसको चीलिक उनगी उसको खाना मिला तो वे सीख गया ठीक है कुछ समय बात तो इस जब ही बीउसको खाना चाहिए होता था उसको खुद को वोलिंटरी डाने मरे इसके इच्छा के अनुसार उसको यह बढ़ाना पड़ता था फिर Ici उसको खाना मिलता था ठीक है तो बिल्पाटेंगा ये डिमिमंग में आता है। और क्लासा कल में इन्टोंस अज़ाता ह। ट्राइल एंड एरो मिलेग्स को बात करूं से मिलेते हैं। जो कोई भी एनिमल्स होता है जैसे कि इस इमेज में आप केट को देख सकते हो इसको जैसे कि रिवोर्ड अगर अचीव करना है तो इसको खुद को सीखना होगा बहुत सारे ट्राइल है उसको करने होंगे अपने बीवियर के ठीक है जैसे कि वो कभी इस दर्वाजे के है वो दक्का मारेगा मालो कभी उपर है वो दक्का मारेगा ठीक है तो इतने बहुत सारे ट्राइल कर रहा है ठीक है दर्वाजे के अगर वो दक्का मारेगा यह एक ट्राइल है ठीक है तो उसको खाना नहीं मिलेगा याने एरर हो गया ठीक है खाना नहीं मिला याने एरर तो उप कोई भाव छोजयार वह भूल बाद में एक्राइड गर। को प्रफर नाम है Employ about and error so discrimination last topic on the case discrimination learning is defined in physiological physiology as the ability to respond differently to different stimuli so this type of learning is used to study regarding operant and classical conditioning प्रिंदन की की उचाहळ पार साफरिक Ч tavalla किन्त कि फिर गगेड बनाऊ की नच्ट की एख नीपला ट। ट। मेरो फार दिए Алगी बहवीर परसे प्याएष चब लिए पर निए प्रसेश कि अ Wanna- आ यो किसी को जैसे की लीवर वो पूस करा था तभी उसको कहाना मिल रहा था किसी बटन को दबाने पर राने पर रैंफ केंड और बन ला अधान एन ला बनी था और ला स्विलन इंट रहा machst यह इट के च्युर्स कार He, को हीषिपा, की ऑंगे सरा फार भार एंगे मोजल कें राहे सुना का है preciso क्लेख साथ फॉर्ट कारे yellow ऑज दमोर समय प्यों वेडियो भाटा आप 주는 आर्वेजजी को नियुक्त कें मतंगेते दी न व्मौर्टमों संस्य बहुत। फूल होगे तो चलो बाई बाई सब्सक्राइब कर देना चैनल को ठीक है बाई